Hi guys, welcome back in book sets goal. So guys, बिना टाइम वेस्ट किए let's begin. Principle number nine, budgeting time and money. Plain fact ये है कि टाइम और मनी दोनों ही इस बात को तय करने में बेहद इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि आप अपने बारे में कैसा फील करते हैं। जब आप अपने टाइम को समझदारी से स्पेंड करते हैं और अपने पैसों को केयरफुली से बजट करते हैं तो आप अपने बारे में अच्छा फील करते हैं। अगर आप अपना टाइम बर्बाद करने या अपने पैसों को बर्बाद करने के एक पैटर्न में आते हैं तो आप नीचे की ओर घूमना शुरू करते हैं, जो कि बेकार की फीलिंग्स होती है। आप अपने लाइफ के साथ बहुत कुछ कर सकते हैं क्योंकि आपके रिसोर्सेस की मैनेजमेंट में ही समझदारी है। टाइम मैनेजमेंट में एक और आम प्रॉब्लम एक्टिविटी ट्रैप है। अगर हम लगातार बिजी रहते हैं तो इसके हम ही कारण है, हमें कुछ करना चाहिए। इस अंदाजे में क्लियर फॉल्ट ये है कि एक्टिविटी ज़रूरी रिजल्ट्स नहीं देती है। Peter A Trela and Kathleen L Hawkins अपनी book time management made easy में इसे हाथी का शिकार और चींटियों को मारने के बीच का डिफरेंस को कंपैरिजन किया है। वो कहते हैं टाइम मैनेजमेंट के साथ सक्सेस होने के लिए इम्पोर्टेंट की है हाथी का शिकार आपकी हाईएस्ट प्रायोरिटी बनाना है। Principle number ten, maintaining sound physical and mental health. Healthy mind के बिना आपके पास एक हेल्दी बॉडी नहीं हो सकती है। ना तो आप एक हेल्दी मेंटल एटीट्यूड रख सकते हैं और ना ही सही तरीके से सोच सकते हैं कि आपकी बॉडी हेल्दी है या नहीं। Doctor Irving Dardik and psychologist Denise Wheatley बताते हैं कि ट्रू फिटनेस सिर्फ बाहर काम करने से नहीं बल्कि सही खाने या खुद के बारे में अच्छा फील करने से ज़्यादा है। शायद मेंटल हेल्थ की साउंड के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिंगल क्वालिटी है पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड, और वो सभी शामिल है इसमें। ह्यूमन माइंड में सबसे डिस्ट्रक्टिव फोर्सेस में से दो ये है, डर और इसके करीबी और बराबर है चिंता। वो एंथुजियाज्म को मारता है, विश्वास को ख़राब करता है, विजन को ख़राब करता है और पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड के लिए नेसेसरी सभी क्वालिटीज़ के हार्मोन को और पीस को ख़राब करता है। ये कुछ इस तरह काम करता है। इमेजिन करो कि आपको एक इम्पोर्टेंट बिजनेस अपॉइंटमेंट के लिए जाना है और आप ट्रैफिक जाम में फंसे हो और देर से पहुंचने वाले हो। ट्रैफिक से निकलने का कोई रास्ता नहीं है और अपने क्लाइंट को कॉल करने का भी कोई तरीका नहीं है। आपकी चिंता बनना शुरू होती है और आप सोचने लगते हैं, अगर मैं इस अपॉइंटमेंट से चूक गया तो क्या होगा? मेरा क्लाइंट बहुत परेशान होने वाला है। अगर वो परेशान हुआ तो वो शायद मुझे कभी देखना नहीं चाहेगा। अगर वो मुझे नहीं देखता है, मुझे कभी ऑर्डर नहीं मिलेगा। अगर मुझे ऑर्डर नहीं मिलता है तो मैं बॉस के साथ बड़ी परेशानी में पड़ जाऊंगा। वो मुझे जॉब से निकाल भी सकते हैं। अगर मुझे जॉब से निकाला गया तो मैं मौत के घाट उतरूंगा।
इसलिए जो आप रियल में खुद को बताते रहे हो वो ये है कि अगर आपको किसी अपॉइंटमेंट के लिए देर हो रही है तो आप मरने वाले हैं। ऑफ कोर्स दैट्स यूजलेस. आप मरने वाले नहीं हैं। आप सिचुएशन को एक्सप्लेन कर सकते हैं और सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है कि वो क्लाइंट समझ जाएगा। हमेशा पॉजिटिव होकर सोचें। Principle number eleven, the mastermind alliances. Mastermind एकजुट को हाईएस्ट ऑर्डर के रूप में डिफाइन किया जा सकता है। ये एक कॉमन पर्पस के दिशा में काम करने के लिए सही हारमोनियम की स्पिरिट में आइडियाज़, इंफॉर्मेशन और कॉन्टैक्ट्स को शेयर करना है। Master-MIND कुछ प्रकार के पैरासाइकोलॉजिस्ट हॉकस पोकस नहीं है। आप इस ब्रेन स्टॉर्मिंग एक्सरसाइज में एक्सपीरियंस कर सकते हैं जब आप और दूसरे बस क्लिक करने के लिए लग रहे थे एक दूसरे पर बनाए गए आइडियाज़, जब तक आप अंत में सभी के सबसे बड़े आइडियाज़, प्रॉब्लम का सबसे अच्छा सल्यूशन और ओरिजिनल नए कॉन्सेप्ट पर पहुँचे और ग्रुप में हर एक माइंड प्रोसेस में जुड़ा गया है। एक ऐसा रिश्ता है जिसे डेवलप करने के लिए पालना और एनकरेज किया जाना चाहिए, लेकिन इस तरह के हारमोनी को अचीव करना हमेशा आसान नहीं होता है। हम सभी को अपनी इंटरनल फोर्सेस को हार्मोनाइज बनाने में डिफ़िकल्टी होती है। मोस्ट फेवरेबल एनवायरनमेंट में भी माइंड के एक डाइवर्स ग्रुप का हार्मोनाइज बिठाना कहीं ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, लेकिन ये एफर्ट्स वर्थ है। उन लोगों के साथ जुड़ना चुने जो कॉमन वैल्यूज़, गोल्स और इंटरेस्ट को शेयर करते हैं। फिर भी हर एक इंसान के पास ओवरऑल एफर्ट में कंट्रीब्यूट करने की स्ट्रॉन्ग इंडिविजुअल डिज़ायर है। अपने Master-MIND ALLIANCE के मेंबर्स को बनाएँ और आप पाएँगे कि कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है। कोई भी गोल अचीव करने के लिए लॉफ्टी नहीं है। Principle number twelve, team work. एक प्रोफेशनल स्पोर्ट्स टीम जो TEAM WORK प्रैक्टिस करती है और लगातार जीत सकती है, जब प्लेयर्स मैदान पर एक टीम होके काम करते हैं, चाहे वो मैदान पर एक दूसरे को पसंद करते हो या नहीं। बोर्ड के डायरेक्टर्स डिसएग्री हो सकते हैं, इवन वो अनफ्रेंडली भी हो सकते हैं, फिर भी वो एक सक्सेसफुल बिजनेस चला सकते हैं। एक हस्बैंड एंड वाइफ बाधाओं पर हो सकते हैं और अभी भी वो एक फैमिली बढ़ा सकते हैं और सभी बाहरी दिखावे खुशी और सक्सेसफुल हो सकते हैं। ये सभी अलायंसेस कहीं ज़्यादा पावरफुल और इफ़ेक्टिव होंगे, हालाँकि अगर हारमोनी और कोऑपरेशन की फाउंडेशन पर बने हैं।
एक simple cooperative effort power produce करता है, लेकिन पर्पस के कंप्लीट हारमोनी बेस पर TEAM WORK पावरफुल बनाता है। स्पोर्ट्स में, बिजनेस में या लाइफ में किसी दूसरे एक्टिविटी में जो टीम एक साथ कंबाइन होती है, हर एक इंसान के टैलेंट को एक पावरफुल पूरे मिलकर जीत जाएंगे। Thank you guys for watching.